हड्डिया हमारे सरीरिकह के महतवूर हिस्सा है जो कि हमारी सरीरmarz bisogna के foundation को बनाए रखती हैं बہتर सवस्त दिन छिन हिंग के लिए हमारी हड्डियों को मभूत होना बहुत ही जरूरी होता है लेकिन किनी कारों की बज़े से हमारी हड्डियां कमजोर पढ़ने लगती हैं इनी हड्डियों के बारे में आज हम बात करेंगे नमस्कार दोस्तों मैं एक डॉक्टरिप का शाक कि और आप देख रहे हैं डॉक्टर स्मार्ट हल्प के आज पारे में बात कर लेते हैं जो हमारी हड़्डियों को कमजोर बना सकते हैं। यदि आप आराम देज जीवन से लिए जी रहें तो आपकी हड़्डियों के लिए बहुत ज़्यादा नुक्सान दाएक थावित हो सकता है। बोंस की मजबूत ही बनाय रखने के लिए आपको एक्टिव रहना बहुत ही जरूरी होता है। यदि आप आराम देज जीवन से लिए पसंद करते हैं तो आपकी हड़्डियों से समस्याएं का सामना करना पड़ सकता है। खास दोर पर औस्टियोपॉरोसिस नाम की डिसीज हो जाती है। जिसमें आपकी हड़्डियों कमजोर पढ़ने लगती है। और थोड़ी बहुत चोट लगने के कान भी आपकी हड़्डियों तोड़ सकती है। सही मातरा में रोजाना केलसियम के सेवर नहीं कर रहे हैं तो आपकी हड़्डियों कंजोर हो जाती है। इसका मतलब यह हुआ कि आपको केलसियम की कमी है। लेकिन फिर भी यदि आप केलसियम की मातरा ले रहे हैं। फिर भी आपको केलसियम की कमी हो सकती है, हो सकता है आपको बिटामिन D की कमी हो, इसलिए आपका केलसियम के अब्जॉर्विशन नहीं हो पा रहा है, इसलिए आपको केलसियम की कमी की पूर्ती नहीं हो पाती है, यदि आपको बिटामिन D के वारे में कोई जानकारी चाहिए तो मैंने एक वीडियो बना रखा है पहले से ही आप इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा बहां पर जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं यदि आपको कोई थायराइट से समबंदी समस्या तो भी हड्डियों से समस्या हो सकती थायराइट गरंती कृम इस आपकी हड्डियों पार सकता है तो भी आपकी हड्डियों को ये बहुत बुरी तरह से परवाविश कर सकती है सेवन करने से बहुत बहुत बढ़ा कारण है क्योंकि हड्डियों के साथ हड्डियों के साथ हड्डियों कमजोर होने की समझ से महलां में जादा पाई जाती है मेनोपाज यानि महलाओं में एमसी आना बंद हो जाना मेनोपाज कहलाता है मेनोपाज के बात सरी में हर्मोस बदलाब होने लगते हैं जिसके कारण हड्डियों में कैसर की कमी हो जाती है और एस्ट्रोजन हर्मोन की कमी हो जाने के कारण भी हड्डियों में ठिकनेस कम होने लगती है जिसके कारण हड्डियों कमजोर पढ़ने लगती है कभी कभी कुछ जादा मेडियों के यूज करने से भी हड्डियों से जुड़ी समस्याएं हो सकती है जिसे इस्टेराइड, हार्मोनल मैडिसिन, कैंसर, अस्थमा, मिर्गी जैसे रोगों में ली जाने वाली दबाएं भी आपकी हड्डियों को कमजोर कर सकती है पिसे भी बिन डॉक्टर की एडबास से किसी भी तरह की मैडिसिन नहीं लेना चाहिए आपका दिन मंगल में हो आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन को जरूर दबाएं तैकि हैसे संबंदित वीडियों सबसे पहले आपको मिन सके हैं